नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम हिंदी के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न व्याख्या सहित यहाँ पर हम आपको समझाने जा रहे हैं। दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए ताकि इससे संबंधित जो भी फैक्ट्स हैं, जो भी इसके साथ के जो फैक्ट्स हैं, वो सब आपको अच्छे से समझ में आ जाए। जो इसके नियम हैं, जो हिंदी में संधि, समास, इसके साथ साथ जो जो नियम हैं वो मैं आपको साथ ही साथ बताता चलूंगा, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। 50 प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है और सबकी व्याख्या मैं करने वाला हूं अच्छे से, इसीलिए वीडियो में कोई भी बात छूटेगी नहीं जो इन प्रश्नों से संबंधित होगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये पार्ट नंबर 15 है, इससे पहले कई वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। आप UPTET full course की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, उसमें आप सारे UPTET के वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का पहला प्रश्न है, शशक का पर्यायवाची है। शशक का पर्यायवाची क्या है? खरगोश, चंद्रमा, शिशु या मृग। तो जो शशक का अर्थ होता है, शशक माने होता है खरगोश, तो शशक का पर्यायवाची होगा खरगोश। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुनादास लोकोक्ति का सही अर्थ है अपने काम से काम रखना, तीर्थ यात्रा करना, महान भक्त होना या अवसरवादी होना। गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुनादास, इसका सही अर्थ है अवसरवादी होना। अगला प्रश्न है, सूर्य का पर्याय नहीं है भास्कर, मयंक, दिवाकर या सविता। तो सूर्य के जो पर्यायवाची हैं भास्कर, दिवाकर, भास्कर, दिवाकर, सविता, ये क्या है? ये सब सूर्य के पर्यायवाची। लेकिन ये जो आपका मयंक है ये किसका है? ये चंद्रमा का पर्यायवाची है। तो यहां पर सही उत्तर होगा सूर्य का पर्याय नहीं है, वो है मयंक, क्योंकि मयंक चंद्रमा का पर्यायवाची है। अगला प्रश्न है, प्रत्येक का संधि विच्छेद है। प्रत्येक का संधि विच्छेद प्रति प्लस एक, प्रत्यय प्लस एक, प्रत्यय प्लस एक, प्रति प्लस एक। तो प्रत्येक का संधि विच्छेद है प्रति प्लस एक, प्रति प्लस एक। ठीक है, चलिए यहां पर यह भी आपको बता दें इसमें कौन सा जो संधि है वो संधि कौन सी है, वो है यण संधि। क्यों है? क्योंकि देखिए प्रति में ती में आप देख रहे हैं ई आ रहा है, ठीक है, और एक के ए में ए आ रहा है। जब ई और प्लस ए मिलता है तो ये आपका बड़ा ए हो जाता है। ओके दोस्तों, उम्मीद करता हूं समझ गए यण संधि का नियम, ई प्लस ए बराबर ए, तो ये हो जाएगा प्रति प्लस एक हो जाएगा प्रत्येक। अगला प्रश्न है, जो शास्त्र जानता है वह क्या कहलाता है? जो शास्त्र जानता है जानकार, शास्त्रज्ञ, विद्वान या शास्त्र ज्ञाता। जो शास्त्र जानता है उसे कहते हैं शास्त्रज्ञ।
अगला प्रश्न है, पुराण में इक प्रत्यय संयुक्त होकर शब्द बनता है। अगर पुराण में इक प्रत्यय जोड़ देंगे तो क्या बनेगा? पौराणिक, पौराणिक, पुराणिक या पौराणिक। तो यहाँ पर आपका सही उत्तर होगा पुराण में जब एक प्रत्यय लगता है तो वो शब्द बनता है पौराणिक। अगला प्रश्न है, हाथ से हथियाना, लात से लतियाना, संज्ञा से बनने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? अब इस तरह की संज्ञा क्या कहेंगे? जो हाथ से हथियाना बन रही, लात से लतियाना बन रही, तो इस तरह की संज्ञा से बनने वाली क्रिया को क्या कहेंगे? प्रेरणार्थक, पूर्वकालिक, संयुक्त या नाम धातु। तो जो संज्ञा या विशेषण से बनने वाली क्रिया होती है उसे कहते हैं नाम धातु क्रिया। याद रखिएगा, जैसे हाथ से हथियाना, लात से लतियाना। अगला प्रश्न है, मीठा विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनती है। मिठापा, मिठास या मिठाई या मिठास। तो मीठा विशेषण से क्या बन रहा है ये आप खुद ही समझते हैं। तो मीठा विशेषण से बनेगी आपकी मिठास। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। कोई आया है, वाक्य में कोई किस प्रकार का सर्वनाम है? प्रश्नवाचक, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक या अनिश्चयवाचक। जिन सर्वनाम से किसी निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? उसे अनिश्चयवाचक। मतलब निश्चित वस्तु का बोध ना हो उसे कहते हैं अनिश्चयवाचक। जैसे कोई आया है, ठीक है, अब कोई में हमें पता नहीं चल रहा है कौन आया है, तो यहां पर क्या होगा? ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से तत्पुरुष समास कौन सा है? प्रतिदिन, कोना कोना, पथभ्रष्ट या मारपीट। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो दिए गए विकल्प हैं, जितने भी ये चारों विकल्प दे रखे हैं, इसमें जो पथभ्रष्ट है इसमें होगा तत्पुरुष समास, क्योंकि जब इसका विग्रह कर रहे हैं तो ये आ रहा है पथ से भ्रष्ट। पथ से भ्रष्ट मतलब तत्पुरुष समास, पथ भ्रष्ट में होगा तत्पुरुष समास। अगला प्रश्न है, प्रार्थना पत्र के समापन में क्या लिखा जाता है? भवदीय, स्नेहाकांक्षी, आपका विश्वास पात्र या शुभ चिंतक। तो आपने प्रार्थना पत्र कभी लिखा भी होगा, तो यहाँ पर भवदीय लिखा जाता है। अगला प्रश्न है, भक्तिकालीन संत परंपरा के प्रसिद्ध कवि कौन थे? जयशंकर प्रसाद, मीरा, बिहारी या कबीर। भक्तिकालीन संत परंपरा के प्रसिद्ध कवि कबीरदास जी हैं, ये है आपके कबीरदास। ठीक है, और बात करेंगे जयशंकर प्रसाद के, तो जयशंकर प्रसाद जो हैं वो आधुनिक काल के हैं, याद रखिएगा जयशंकर प्रसाद हैं आधुनिक काल के। और जो मीरा थी वो सगुण भक्ति की थी, आपको सब मैं बता दे रहा हूं। जयशंकर प्रसाद आधुनिक काल के थे और मीरा थी सगुण भक्ति की, ठीक है। और कबीर जो थे वो भक्तकालीन संत परंपरा के प्रसिद्ध कवि थे। अगला प्रश्न है, पावक और अग्नि शब्दों के मध्य क्या संबंध है? जो पावक और अग्नि, इसके मध्य संबंध क्या है? अवनामी, समनामी, पर्यायवाची या विलोम। तो जो पावक है वो अग्नि का पर्यायवाची है। शोक किस रस का स्थायी भाव है? वैसे UPTET के जो सिलेबस है उसमें रस तो नहीं दिया है, लेकिन फिर भी पढ़ने में क्या जाता है, शोक किस रस का स्थायी भाव है? रौद्र, वात्सल्य, करुण या वीर। तो शोक करुण रस का स्थायी भाव है। अगला प्रश्न है, वह विद्यार्थी नहीं आया, वाक्य में वह कौन सा विशेषण है? सार्वनामिक विशेषण, परिमाण बोधक विशेषण, गुणवाचक विशेषण या संख्यावाची विशेषण। तो यहाँ पर तो आप देख रहे होंगे, जो सर्वनाम शब्द संज्ञा के लिए विशेषण का काम करते हैं उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे यहाँ पर है वह विद्यार्थी नहीं आया, तो यहाँ पर वह क्या है? वो है सार्वनामिक विशेषण। आपको मालूम है जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं शब्द, तो वो सर्वनाम कहलाते हैं। अज्ञ का विपरीतार्थक है विज्ञ, अनज्ञ, सर्वज्ञ या सदज्ञ। तो अज्ञ का जो विपरीतार्थक है, विलोम है, वो है विज्ञ। अगला प्रश्न है, बहिरंग का विलोम शब्द है। बहिरंग का विलोम शब्द क्या है? सौरंग, बहुरंग, सबरंग या अंतरंग। तो बहिरंग का विलोम शब्द होगा अंतरंग। अगला प्रश्न क्या है देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से एक में अपादान कारक के विभिन्न चिन्ह का, विभक्ति चिन्ह का प्रयोग हुआ है। अब किसमें हुआ ये आपको बताना। मेज पर रखा हुआ गिलास का पानी बहुत शीतल है। आपको मालूम होगा अपादान कारक में क्या होता है, जब कोई चीज कहीं से अलग होती है, ठीक है, किसी चीज से कोई चीज अलग हो जाए तो वहां होता है अपादान कारक। और दूसरा ऑप्शन है, दुधवा पार्क में बहुत से दर्शनीय जीव निवास करते हैं। पैरों से चलना यात्रा, समुदाय से चलना समाज तथा देश और काल से चलना इतिहास कहलाता है। आकाश से गिरी एक बूंद कहीं मोती, कहीं विष तो कहीं कीचड़ बनी। तो इसका क्या देखिए, आकाश से बूंद गिर रही मतलब आकाश से अलग हो रही, तो यहाँ पर क्या होगा, अपादान कारक होगा इसमें। आकाश से गिरी एक बूंद कहीं मोती, कहीं विष तो कहीं कीचड़ बनी। अगला प्रश्न है, स्फूर्ति शब्द का तद्भव है। सुफीत, सौफीत, फुर्ती या फिर स्फीति। तो स्फूर्ति शब्द का तद्भव आपको बताना है, तो स्फूर्ति शब्द का तद्भव है फुर्ती। अगला प्रश्न है, तुरंग शब्द का पर्यायवाची शब्द चुनिए। ससा, वाज, कुरंग या शार्दूल। तुरंग शब्द का, तुरंग इसका जो शब्द है, जो इसका अर्थ है वो है घोड़ा। तुरंग का मतलब होता है घोड़ा, और इसके कई पर्यायवाची होते हैं जैसे अश्व, है, घटिक। और यहाँ पर क्या है, तुरंग का जो पर्यायवाची है, घोड़ा का पर्यायवाची है, वो है वाजी। अगला प्रश्न है, निम्नांकित शब्दों में से एक स्त्रीलिंग शब्द है, कौन सा है? रस्सा, सूत, धागा या डोर। तो यहाँ पर स्त्रीलिंग शब्द की बात हो रही है तो यहाँ पर डोर होगा स्त्रीलिंग, कहते हैं ना डोर टूट गई, ठीक है, धागा टूट गया कहते हैं, धागा टूट गई नहीं कहते, लेकिन डोर टूट गई, ठीक है, तो यहाँ पर स्त्रीलिंग शब्द होगा डोर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में से एक में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है। लड़की सिल रही है, राम सो रहा है, मैं चला वह नहाता है। तो यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे यहाँ पर सकर्मक क्रिया किसमें है।
राम सो रहा है, इस वाक्य में सकर्मक क्रिया है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर रहना क्रिया के साथ सोना कर जिसमें कर्म जुड़ा होता है, ठीक है, ये है रहना के साथ देखिए सोना जुड़ा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी दिवस मनाने की तिथि है 14 सितंबर, 26 जनवरी, 14 अगस्त या 14 नवंबर। तो हिंदी दिवस कब मनाया जाता है आपको मालूम है, 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। जैसा करोगे वैसा भरोगे में कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम या संबंधवाचक सर्वनाम। तो जैसा करोगे वैसा भरोगे, यहाँ पर आपका कौन सा सर्वनाम, यहाँ पर संबंधवाचक। देखिए एक वाक्य से दूसरे वाक्य का संबंध, जैसा करोगे, अगर एक वाक्य ले ले केवल हम और दूसरा वाक्य ना ले तो वो जो पहला है इसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी, ठीक है। ये दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, एक दूसरे से संबंधित है, ठीक है। जैसा करोगे वैसा भरोगे, ठीक है। तो ये क्या है, संबंधवाचक है। अगला प्रश्न है, छा के बारे में सही नहीं है, नहीं जहां आ जाए उसको अंडरलाइन कर लीजिए, ध्यान रखिए। तालव्य ध्वनि है, छा के बारे में बोल रहा है, सही नहीं है। तालव्य ध्वनि है, कंठ ध्वनि है, महाप्राण ध्वनि है या अघोष ध्वनि है। तो ये आपको बताना है, जो छा है वो कंठ ध्वनि है, यह सही नहीं है। छा जो है वो कंठ ध्वनि है, ये आपका सही नहीं है, ठीक है। बाकी तालव्य ध्वनि है, महाप्राण ध्वनि है, अघोष ध्वनि है, लेकिन जो छा है वो कंठ ध्वनि नहीं है, क्योंकि जो का होती है, मैंने काफी पहले भी एक बार बताया है कि जो का वर्ग होता है, का खा गा घा, ये जो का वर्ग में आते हैं ये होते हैं कंठ, ठीक है। मैंने ट्रिक भी बताई थी, कक, का से का वर्ग और का से कंठ, अगर आपको याद हो, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर जरूर देख लीजिए। भवानी का पुल्लिंग है, भवानी का पुल्लिंग क्या होगा ये आपको बताना है। भवदेव, भवन, देव या भव। तो भवानी का पुल्लिंग है भव। अगला प्रश्न है, उत्पत्ति की दृष्टि से हिंदी शब्द समूह को कितने वर्ग में बांटा जाता है? उत्पत्ति की दृष्टि से, तो उत्पत्ति की दृष्टि से देखिए हम लोगों ने किसमें किसमें बांटा रखा है, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर, कुल पांच हैं। पांच समूहों में, पांच वर्गों में बांटा हुआ है, तो इसका सही उत्तर होगा पांच। मैंने आप एक बार फिर से बता दूं, पांच जो वर्ग हैं वो हैं तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशज शब्द, संकर शब्द, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, जो कठिनाई से प्राप्त किया जा सके उसके लिए एक शब्द दें। दुर्बोध, दुर्गम, दुर्लभ या दुसाध्य। जो कठिनाई से प्राप्त किया जा सके इसके लिए एक शब्द होगा दुर्लभ।
अगला प्रश्न है, जो वे शब्द जो विभिन्न पदों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं वो क्या कहलाते हैं? सर्वनाम, विस्मयादिबोधक, समुच्चय बोधक या संबंध बोधक। तो ये क्या होगा? वे शब्द जो विभिन्न पदों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं आपके समुच्चय बोधक। याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, किस वर्ग के व्यंजन अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं? किस वर्ग के व्यंजन अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं? तो वो वर्ग है या वर्ग। या वर्ग के जो व्यंजन है या, रा, ला, वा। ये देखिए, या, रा, ला, वा, ये क्या है? ये सब, ये चारों क्या है? ये अंतस्थ व्यंजन है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? अस्तित्व, थकावट, बेईमानी, हरियाली। यहाँ पर भाववाचक जो बोल रहा है, भाववाचक संज्ञा नहीं है, तो भाववाचक संज्ञा है वो अस्तित्व है, थकावट है, हरियाली है, लेकिन जो बेईमान शब्द है, बेईमान शब्द क्या है? ये विशेषण है। ठीक है, ये किसी चीज की विशेषता बताता है कि वो इंसान बेईमान है, तो वो उसकी विशेषता बताए, तो वो क्या हुआ? जो किसी की विशेषता बताए वो क्या होता है? वो विशेषण होता है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण नहीं है? बहुत, नरम, ईमानदार या सुगंधित। यहां पर बात हो रही है गुणवाचक विशेषण नहीं है, तो यहां पर जो गुणवाचक विशेषण नहीं है वो है बहुत। ठीक है, क्योंकि जो बहुत है वो आपका है प्राविशेषण। प्राविशेषण क्या होता है मैं पहले भी बता चुका हूं। प्राविशेषण वे होते हैं जो विशेषण की विशेषता बताते हैं। जैसे हमने अभी बताया था विशेषण क्या है, बेईमान। तो प्राविशेषण कैसे यूज होगा कि वह बहुत बेईमान है। ठीक है, बेईमान की भी विशेषता बता रहा है बहुत, तो ये बहुत क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका प्राविशेषण। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन सा शब्द अग्नि शब्द का पर्यायवाची नहीं है? पावक, वही, अनल या अमी। तो जो अग्नि का पर्यायवाची नहीं है ये पूछा है आपसे, तो ये जो अमी है ये अग्नि का पर्यायवाची नहीं है, बाकी के तीनों हैं। सूत शब्द का तत्सम शब्द क्या है? पीटना, धागा, सूत्र या नीचे। तो आप देख के ही बता सकते हैं सूत शब्द का तत्सम शब्द है सूत्र। अगला प्रश्न है, आध्यात्मिक शब्द का विलोम है आत्मा से परे, अआध्यात्मिक, आत्मिक या भौतिक। तो आध्यात्मिक शब्द का विलोम है भौतिक। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान की पूर्ति करें, कभी भी अपने मित्र की उन्नति पर डैश, और इसमें से चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, वैराग्य, अहंकार, द्वेष या ईर्ष्या। तो यहाँ पर ईर्ष्या शब्द आएगा, कभी भी अपने मित्र की उन्नति पर ईर्ष्या मत करें, ठीक है, ईर्ष्या न्या करें। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द का शुद्ध रूप है? उज्जवल, ये आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। अब आपको ये बताना है कि इसमें सही कौन सा है, जिसमें दो जाए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो जा आधे लगते हैं, उज्जवल में दो जा आधे लगते हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, जब मीरा पढ़ती है तो मोहन सोता है, रचना के आधार पर वाक्य का प्रकार बताइए। मिश्र वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, सरल वाक्य या संयुक्त वाक्य। यहां पर यह है कि यहां पर यह बता रहा है कि जब मीरा पढ़ती है तो मोहन सोता है, तो यहां पर यह क्या होगा, यह मिश्र वाक्य होगा, क्योंकि एक वाक्य दूसरे वाक्य पर आश्रित है। जब मीरा पढ़ती है तो मोहन सोता है, दो सरल वाक्य हैं और एक वाक्य दूसरे पर आश्रित है, इसका मतलब यह है मिश्र वाक्य। अगला प्रश्न है, सांझ होते ही पक्षी अपने अपने नीर को लौट आते हैं, वाक्य में रेखांकित शब्द के स्थान पर सही शब्द का प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पर नीर का अर्थ क्या होता है, सबसे पहले तो ये समझिए। नीर का अर्थ होता है पानी, ठीक है। सांझ होते ही होते पक्षी अपने अपने पानी को लौट आते हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो यहाँ पर नीर की जगह क्या प्रयोग होगा, नीड़। नीड़ माने क्या होता है, नीड़ माने होता है घोंसला। मतलब ये जो नीर है और नीड़ है दोनों सेम तरह दिख रहे हैं। नीर का मतलब होता है पानी और नीड़ का मतलब होता है घोंसला। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? विशिष्ट, कृतज्ञ, प्रतिज्ञा या शुष्क। यहां पर अशुद्ध की बात हो रही है तो कृतज्ञ, प्रतिज्ञा और शुष्क ये तो बिल्कुल सही लिखे हुए हैं, लेकिन जो विशिष्ट है ये शब्द अशुद्ध, ये सही नहीं लिखा हुआ है, क्योंकि यहां पर ये ठा बना हुआ है, यहां पर टा होगा, विशिष्ट होता है, ठीक है। मैं लिख के आपको बता रहा हूं, विशिष्ट, यहां पर टा बनेगा, ठा नहीं बनेगा। अगला प्रश्न है, दुरुपयोग शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? दुरुपयोग में दुरु, दुरूप, दुर या दु। तो यहां पर दुरुपयोग में किसका प्रयोग हुआ है? दुर, दुर प्लस उपयोग, ठीक है, दुर प्लस उपयोग, ये होता है दुरुपयोग, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, धर्मावलंबी शब्द किस प्रकार निर्मित हुआ है? धर्म प्लस अवलंबी, धर्मा प्लस अव प्लस लंबी, धर्म प्लस अवलंब प्लस ई, धर्मा प्लस वलंबी। तो धर्मावलंबी का जो शब्द है वो ये है धर्म प्लस अवलंब प्लस ई।
समझ गए? चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, आन प्रत्यय से बनने वाला शब्द कौन सा है? लगान, आना, आन बान या आनंद? ये आपको बताना है। तो आन प्रत्यय से बनने वाला शब्द है लगान, ठीक है। और जो इसकी जो धातु है वो है लग, लग धातु है और आन प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, लग प्लस आन बराबर लगान। अगला प्रश्न है, जिसकी लाठी उसकी भैंस में लाठी और भैंस संज्ञाएं हैं, शेष दोनों शब्द क्या हैं? तो यहां पर यह बताना, जिसकी लाठी उसकी भैंस में लाठी और भैंस तो संज्ञाएं हैं, लेकिन जो दोनों शब्द हैं जिसकी और उसकी, जिसकी और उसकी, ये क्या है? ये आपके हैं सर्वनाम। अगला प्रश्न है, लाल से निर्मित होती है लाली, तो काला से क्या निर्मित होगा? जब लाल से लाली हो रही है तो सीधी सी बात है काला से काली हो जाएगी। रोना का सकर्मक रूप क्या होगा? रुलाना, कोई नहीं, रोता या रुला। तो रोना का सकर्मक रूप क्या होगा? होगा रुलाना। अगला प्रश्न है, आवाज उठाना मुहावरे का अर्थ है क्रोध करना, चीखना, जोर से बोलना या विरोध करना। आवाज उठाना मतलब किसी चीज का विरोध करना। आपने सामान्यतः सुना होगा कि किसी के प्रति आवाज उठाई जा रही है, किसी मुद्दे के प्रति आवाज उठाई जा रही है, इसका मतलब है विरोध करना। अगला प्रश्न है, षडानंद शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? षडानंद शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? षड प्लस आनंद, सडा प्लस नन, सट प्लस आनंद या सट प्लस आनंद। तो यहाँ पर आपको क्या सही है? षडानंद शब्द का संधि विच्छेद है सट प्लस आनंद, ठीक है, सट प्लस आनंद। अगर बात इसमें करें कि इसमें संधि कौन सी है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा टा आधा बना हुआ है, इसका क्या मतलब है? ये व्यंजन संधि है, ठीक है। अगला प्रश्न है, गाकर खाकर क्रियाओं को क्या कहते हैं? पूर्वकालिक क्रिया, अकर्मक क्रिया, सहायक क्रिया या सकर्मक क्रिया। तो आपने कभी-कभी सुना होगा कि वह गा, वह गाकर सो गया, वह खाकर सो गया, वह गाकर खेलने चला गया। मतलब जो गाकर है, गाकर मतलब इसके बाद कोई क्रिया हो रही है, तो गाकर जो क्रिया होगी वो क्या होगी? पूर्वकालिक क्रिया। इससे पहले के वीडियो में भी मैं समझा चुका हूं पूर्वकालिक क्रिया क्या है। एक क्रिया होने के बाद जब दूसरी क्रिया होती है तो जो पहले वाली क्रिया है उसको पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। बढ़ते हैं आज के अंतिम प्रश्न की तरफ। एक वाक्य अशुद्ध है, उसका चयन कीजिए। उसके अंग अंग सजाए गए, यह सब आपकी कृपा है, उसने मुझे दिल्ली दिखाई, वह बुद्धिमती स्त्री है। तो यहां पर क्या है?
इसका जो अशुद्ध है वो क्या है? उसके अंग अंग सजाए गए। यहाँ पर जो अंग शब्द है उसका एक ही बार प्रयोग करना चाहिए, बार बार प्रयोग करने की जरूरत नहीं है। उसके अंग सजाए गए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ये 50 प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। प्रत्येक प्रश्न की मैंने अच्छे से व्याख्या भी कर दी है। तो चलिए बढ़ते हैं पिछले वीडियो के विशेष प्रश्न के उत्तर की तरफ। पिछले वीडियो का विशेष प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। प्रखर बुद्धि वाले माँ बाप की संतान मंद बुद्धि होती है, यहाँ पर कौन सा नियम लागू होता है? निरंतरता का नियम, समानता का नियम, प्रत्यागमन का नियम या मेंडल का नियम। पिछले वीडियो में मैंने इसको अच्छे से समझाया भी था कि ऐसा जब माँ बाप के विपरीत संतान जाती है तो वो कौन सा नियम होता है। तो यहाँ पर प्रत्यागमन का नियम लागू होगा। जब प्रखर बुद्धि के माँ बाप हैं तो संतान मंद बुद्धि हो रही, या फिर मंद बुद्धि माँ बाप है उनकी संतान प्रखर बुद्धि की हो रही है। जब अपोजिट होता है काम तो प्रत्यागमन का नियम होता है, याद रखेगा। चलिए बढ़ते हैं आज के विशेष प्रश्न की तरफ। आज का विशेष प्रश्न है, निश्चय में संधि है। निश्चय में संधि है, स्वर, व्यंजन, विसर्ग या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं और ये वीडियो कैसा लगा ये भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबाएं ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।